कॉंग्रेस का अगला द्यक्ष कौन होगा इस सवाल का जवाब कॉंग्रेस का रिगरताओं और नेताओं के अलावा कॉंग्रेस की विरोधी पार्टियां भी जानना चाहते हैं ऐसा इसलिए क्योंकि कॉंग्रेस पर परिवारवाद का रोग लगते आएं और भाजपा हमेशा ये कहती आई है कि गांधी परिवार के लावा इस पद पर कोई आसी में नहीं होगा इधर कॉंग्रेस अद्धिश पद की चुनाव से पहले पार्टी नेताओं के बयान लगात रहें और देश भर में कॉंग्रेस जनों की भावनाओं को समझते हुए राहूल गांधी को पार्टी अद्धिश पद के लिए हम भर देनी चाहिए आगे गहलोत ने कहा कि यदि राहूल पार्टी के अद्धिश नहीं बनते हैं तो इससे कॉंग्रेस जन को निराशा होगी कॉंग्रेस के नए अद्धिश को लेकर जारी अटकलों के बारे में पूछे जाने पर गहलोत ने यहां पत्रकारों से कहा कि राहूल गांधी को अद्धिश बनना चाहिए वही राजिस्तान के मुख्यमंत्री अशोग गहलोत ने पत्रकारों से बाच्चीत में कहा कि राहुल गांदी अध्यक्ष नहीं बनते हैं तो इससे देश में कॉंग्रेश मिनलाशा उचा जाए कई लोग घर बैट जाएंगे और हम लोगों को तकलीफ हो राहुल गांदी को पूरे देश के आम कॉंग्रेशिनों की भावना समझना चाहिए और अध्यक्ष पत को सुईकार कर लेना चाहिए गांदी या गैर गांदी परिवार की बात नहीं है ये तो संगितन का काम हो कोई प्रधान मंत्री तो नहीं बन रहा है इससे साथ ही मुख्यमंत्री न आगे कहा कि बीते 32 साल में इस परिवार का कोई व्यक्ति प्रधान मंत्री, केंट्रियमंत्री या मुख्यमंत्री नहीं बना तो फिर यानि नरेंद्र मोदी जी इस परिवार से डरते जा है कुंती अर्विन केजरिवाल को कहना पड़ता है कि 75 साल में कुछ नहीं हुआ देश में तो सब लोग कांगलिस पर ही हमला क्यों करते हैं अगर आपको भी ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइप जरूर करें